Welcome to Naya Swad channel. Friends, आज आपके सामने एक बहुत ही डिफरेंट बिरयानी बना रहा हूँ। इसका नाम है Jodhpuri Kabuli. Jodhpuri Kabuli अफगानिस्तान के काबुल से ओरिजिनेट हुआ है और इसका नाम जोधपुर के महाराजाओं ने Jodhpuri Kabuli रखा और मुग़ल सम्राटों ने इसे बिरयानी कहा। इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है बासमती चावल। बासमती चावल को हम लौंग, इलायची, दालचीनी और थोड़ा नमक डाल के उबाल लेंगे। इसके बाकी के इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो इस प्रकार है। इसके लिए हमें एक सब्जी बनाना पड़ेगा और सब्जी बनाने के लिए हम लोग जो मिक्स वेजिटेबल यूज़ करेंगे वो है फूल गोभी, गाजर, कॉर्न, आलू, मटर और बीन्स। सब्जी बनाने के लिए जो बाकी के इंग्रेडिएंट्स लगेंगे वो इस प्रकार है: दही, लहसुन पेस्ट, तेज़पत्ता, फ्राइड काजू, बादाम, इसमें किशमिश भी है साथ में, किशमिश को फ्राई नहीं किया गया है, अनियन पेस्ट, गरम मसाला, लाल मिर्चा पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, चॉप धनिया पत्ती और पुदीना पत्ता, टोमेटो प्यूरी, चीनी, काजू का पेस्ट, नमक स्वाद अनुसार और अदरक हरा मिर्चा का पेस्ट। अब हम इसके लिए सब्जी बनाना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तेल गरम होने पर तेज़पत्ता डालेंगे, अदरक हरा मिर्चा का पेस्ट डालेंगे, लहसुन का पेस्ट डालेंगे, प्याज का पेस्ट डालेंगे। 2 मिनट सबको अच्छे से चलाएंगे। अब इसमें सारे मसाले डालेंगे। सबसे पहले लाल मिर्ची पाउडर, फिर धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला। इन सबको अच्छे से मिलाकर 2 से 3 मिनट भूनेंगे।
अब काजू का पेस्ट डालेंगे, टोमेटो प्यूरी डालेंगे, दही डालेंगे, काजू बादाम किशमिश डालेंगे और पुदीना पत्ते डालेंगे, चीनी डालेंगे और नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। अब इसमें ये बॉइल्ड सब्जियां डालेंगे। अब इसको 4-5 मिनट तक ढककर पकने देंगे। ये हमारा सब्जी तैयार है। इसके लेयरिंग के लिए जो सामान लगेगा वो इस प्रकार है। तले हुए प्याज और ब्रेड क्रूटॉन्स, दूध में भिगोया हुआ केसर पत्ती, गुलाब जल और केवड़ा का पानी। गार्निशिंग के लिए धनिया पुदीना पत्ता और फ्रेश लाल अनार के दाने। अब हम लेयरिंग करेंगे। ये जो केसर दूध में भिगोया हुआ है उसी में थोड़ा सा गुलाब जल और थोड़ा केवड़ा जल डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम लेयरिंग स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले एक बड़े बाउल में थोड़ा चावल डालेंगे, उसके ऊपर थोड़ा सा ये केसर का दूध डालेंगे, थोड़े ब्रेड क्रूटॉन्स डालेंगे, थोड़ा ये तले हुए प्याज डालेंगे, धनिया पुदीना पत्ता डालेंगे। अब ये सब्जी जो बनाए थे उसका लेयर डालेंगे, इसके ऊपर वापस चावल डालेंगे, वापस ये केसर वाला दूध डालेंगे, वापस ब्रेड क्रूटॉन और तले हुए प्याज डालेंगे, थोड़ा पुदीना धनिया पत्ता डालेंगे और फिर वापस सब्जी डाल के ऊपर से चावल डालेंगे और ये बचा हुआ केसर वाला दूध डालेंगे, ब्रेड क्रूटॉन से सजाएंगे, थोड़ा तला हुआ प्याज डालेंगे, थोड़ा पुदीना पत्ता डालेंगे और ये ताज़ा अनार के दाने डालेंगे, थोड़ा तले हुए काजू और बादाम डालेंगे।
ये हमारा Jodhpuri Kabuli biryani सर्व करने के लिए तैयार है। सर्व करने के पहले अगर इसको 2-4 मिनट माइक्रोवेव कर देंगे तो इसका फ्लेवर और बढ़िया हो जाएगा।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा।